नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज आपके समक्ष दीक्षा हिंदी पाठ पंद्रह कक्षा सात मन भावन सावन के प्रश्नोत्तरी को लेकर उपस्थित हुई हूँ। ताड़ के पत्ते किस रूप में दिखाई पड़ रहे हैं? ताड़ के पत्ते पंखों के रूप में दिखाई पड़ रहे हैं, जिनमें अंगुलियाँ और चौड़ी हथेली भी है। प्रश्न दूसरा, हर सिंगार और बेला के फूलों पर सावन की बूंदों का क्या प्रभाव पड़ रहा है? हर सिंगार के फूल झड़ रहे हैं और बेला की फूलों में प्रतिपल कली आ रही है। प्रश्न तीसरा, निम्नलिखित भाव कविता की किन पंक्तियों में आए हैं? पीपल के पत्ते मानव ताली बजाकर नाच रहे हैं और नीम आनंदित हो झूम रही है। भाव है, नाच रहे पागल हो ताली, दे दे चल दल, झूम झूम सिर नील हिलाती सुख से बिहवल। प्रश्न खास का, पानी की गिरती धाराओं से धरती के कण कण में हरे भरे अंकुर फूट रहे हैं। धाराओं पे धाराएँ झरती धरती पर, रज के कण कण में तृण तृण को पुलकावली भर। ये उसका भाव है। निम्नलिखित पंक्तियों के भाव स्पष्ट कीजिए। उड़ते सोन बलाक आर्द्र सुख से कर क्रंदन। आशा है बरसात में खुश होकर के आवाज़ करते हुए बगुल उड़ते हैं। रोम शेयर उड़ते छूते पे भीतर अंतर। आशा है बरसात के मौसम में रोमांच होता है जिसका हृदय पर गहरा प्रभाव पड़ता है, रोम रोम खिल जाता है। फिर फिर आए जीवन में सावन मन भावन। मन को अच्छा करने वाला सावन अर्थात जिसमें हमें खुशी मिले, ऐसा सावन बार बार आए और जीवन में खुशियाँ भरता रहे, यही कवि की इच्छा है। कविता की अंतिम पंक्तियों में कवि ने क्या इच्छा व्यक्त की है? कवि ने इच्छा व्यक्त की है कि मन भावन सावन जीवन में बार बार आए, हमारे जीवन को खुशियों से हमेशा यूं ही भरता रहे। इस तरह से हमारा अभ्यास कार्य पूरा होता है। यदि जानकारी अच्छी लगे तो please like, subscribe, thank you, share.